ये किचन का हाल है जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पत्थर लगने की वजह से पूरा मकान जो है वो डैमेज हो चुका है। पत्थर इतनी ये ये दराड़ें पड़ी हुई हैं जी घरों को। देख सकते हैं जी, एक पत्थर पड़ा हुआ है, एक घर पे आके लगा है ये पत्थर और इस घर की सारी बुनियादें इस पत्थर ने हिला के रख दी हैं। आप खुद इमेजिन करें कि आप एक सियाती रोड निकाल रहे हैं, चाहे जो भी अमला काम कर रहा है उसको थोड़ी सी एहतियात बरतने की ज़रूरत है। हम ये नहीं कह रहे कि आपको काम बंद कर देना चाहिए या कुछ और कर देना चाहिए, नहीं, लेकिन एहतियात एक लाजमी चीज़ है। आप ये देखें, ये पत्थर यहाँ पे इस जगह पे आके गिरा है, ठीक है, इसकी पूरी बुनियादें कितना बड़ा पत्थर है और इसने पूरे घर को डैमेज कर दिया हुआ है। अब एक बंदा जो अपनी मेहनत मजदूरी करके इससे पहाड़ी इलाकों पे अपना घर बनाता है तो अपने उसके घर को इस तरह नुकसान पहुंच जाए, ये भी एक अच्छी बात नहीं है जी।
भाईजान मैं तो ये कहना चाहूँगा कि एहतियात के साथ काम करें, डिसिप्लिन के साथ काम करें। ये जो नुकसान हो रहा है लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा ना करें। तकरीबन अब ये कल परसों भी पत्थर मुर्तज़ा भाई के मकान के ऊपर आके गिरा, उसी वक्त बच्चे खेल रहे थे, साथ में आके पत्थर गिर गया। अगर खुदा न ख्वास्ता किसी की इंसानी जान चली जाती तो उसका क्या होता फिर।
यानी कि घर की तो खैर है, लेकिन अगर पत्थर किसी बंदे को लग जाता, किसी इंसान को लग जाता, जान को लग जाता, तो जान की तो कोई कीमत नहीं होती। तो क्या कहते हैं, जब आपने जहाँ पे पत्थर आपके घर आके लगा तो आपने ऊपर मशीन जहाँ पे लगी हुई है वहाँ पे मौके पे गए और
जी मैं मौके पे गया, ऑपरेटर ने मशीन बंद की, उसके बाद वो तो बेचारा बैठ गया। उसने कहा कि ये ठेकेदार सुनता नहीं है। मैंने इसको कई दफ़ा बोला कि यहाँ मज़दे का काम है, डंपर का काम है, डंपर लाओ, हम यहाँ से पत्थर मलबा उठा के दूसरी जगह पे लगाएं, लेकिन ये ठेकेदार वो बात नहीं करता है। ख़ुद ठेकेदार सुनना है कि बहुत अच्छा बंदा है, अच्छा बंदा है, लेकिन वो कुछ हार्ट का मरीज़ है या जिस तरह भी है वो साइड पे जो है विज़िट नहीं करता है। तो उसका जो अमला है, जो ख़ासकर जो उसका भतीजा है सीब नाम का लड़का, बड़ी बेतमीज़ी के साथ वो पेश आता है इधर लोगों के साथ, बड़ा उसका गलत सा रवैया होता है, अच्छा अंदाज़ नहीं होता उसका बात करने का। अगर कोई अच्छी तरीके से बात करे तो वो बोलता है काम करो, मेरी ज़िम्मेदारी है, मैं खुद यहाँ पे खड़ा हूँ आपके साथ, आपको कोई नहीं बोलेगा वो। पर उसकी वजह से जो ऑपरेटर भी बेचारा मजबूर है,
अच्छा अच्छा अच्छा, तो क्या कह रहे हैं कि जो अमला है वो बहुत ज़्यादा बदतमीज़ है।
बदतमीज़ है।
तो भाई अगर आप देख रहे हैं, मेरी बात आप तक पहुंच रही है, भाई सबसे बड़ी चीज़ जो होती है वो इंसान का अखलाक होती है। बाकी कोई कोई पनेहान नहीं है, कोई किसी को नहीं मार सकता, कोई किसी को खा नहीं सकता। तो सबसे बड़ी चीज़ मैं जो बार बार कह रहा हूँ कि अखलाक से बड़ी कोई चीज़ इस दुनिया में नहीं है। तो अखलाक से साथ पेश आया करें। भाई का मुतालबा ये नहीं है कि रोड बंद कर दीजिए, बस सिर्फ इतना कह रहे हैं कि भाई एहतियात करें, घरों जो घर बनाए हैं मेहनत मजदूरी करके जो घर बनाए गए हैं उनको ना तोड़ा जाए।
एहतियात करें, नुकसान ना करें।
और दूसरे नंबर पे जानी और माली यहाँ पे लोग रहते हैं, रिहायशी हैं लोग, पाइपों की लाइनें लगी हुई हैं, उनको भी बचाया जाए, साथ साथ रास्तों को बचाया जाए, बच्चे स्कूल जाते हैं उनको बचाया जाए।
रास्ते बच्चों के।
तो देखभाल के काम करना है, जहाँ का काम नहीं करना। दुपट्टा से दुपट्टा वाली रोड का अगर मुआयना करें, बहुत अरसा से वो रोड वो नाकस थी, बिल्कुल चलने के काबिल नहीं थी। अल्लाह के करम से और मेरे ख्याल में डॉक्टर मुस्तफ़ा बशीर साहब की मेहरबानी की वजह से वो रोड बन गई, निकल गई।
अब वो बेहतरीन रोड है। अब आप उसका जाके हाल देखें, अभी खटपुरा से या मुख्तलिफ़ मकामात से आप उसका जाके हाल देखें कि उस पर जो पाइप की लाइन जा रही है ना, वो पूरे पूरी वो रोड पे पानी जा रहा है। वो पानी उस रोड को ख़राब कर देगा और जिसकी वजह से रोड फिर दोबारा ख़राब हो जाएगी। बात करने का मकसद ये है कि हम लोग जो है काम तो करते हैं, लेकिन काम को सही तरीक़ाकार से नहीं करते, ना ही उसकी एहतियात करते हैं, ना ही कुछ। अब ये रोड निकल रही है, इस रोड का मकसद ये नहीं है कि हम लोगों के घरों को चीरते फाड़ते निकलते जाएँ। भाईजान हमें एहतियात की ज़रूरत है, हमें एहतियात करनी चाहिए और जितना हो सके जो है ना कोऑपरेट करना चाहिए अमले के साथ भी। और जो यहाँ के ठेकेदार साहब हैं उनसे मेरी गुजारिश ये है कि भाईजान आपका जो, आप तो यहाँ पे आते नहीं है, आपका जो अमला है वो यहाँ के मकामी लोग ये कह रहे हैं कि वो बहुत बदतमीज़ हैं और बहुत ही बदलिहाज हैं, तो उनको भी थोड़ी समझाने की ज़रूरत है कि यार यहाँ पे जो लोग हैं, यहाँ के जो बाशिंदे हैं, उनको नुकसान पहुँचा के हम खुद किसी फ़ायदे में जाते हैं तो ये अच्छी बात नहीं है। तो थोड़ी सी बात करने का मकसद यह है कि थोड़ी सी एहतियात की ज़रूरत है। इसके साथ ही हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।